Hello friends, welcome back to my channel Madhvi creative corner. आज के जो decor DIYs का मेरा कलर थीम है वो है गोल्डन, ब्लैक एंड वाइट। तो इसी कलर बेसिस पे मेरे तीनों DIYs हैं। तो without any delay let's start our video. तो सबसे पहले DIY के लिए मैंने यूज़ किया है ये cardboard. ये मेरी बेटी के गेम का बॉक्स है। मैंने Foil पेपर लिया, उसे थोड़ा मैश कर दिया और मैश करके इस पर उसे पेस्ट कर दिया with the help of Fevicol. Actually मैं हमेशा यही कोशिश करती हूँ कि मैं जो चीज़ें भी decor diy बनाने में यूज़ करूँ वो ऐसी हों जो कि इजीली अवेलेबल हों, क्योंकि Fevicol इजीली अवेलेबल होता है और हॉट ग्लू गन जो होता है वो कई बार घर घरों में अवेलेबल नहीं होता है। तो सबसे पहले इस Foil पेपर को cardboard पे पेस्ट करके मैंने इस पर ब्लैक कलर किया और ब्लैक कलर करने के बाद एक और दूसरा cardboard लिया, उससे पूरा पील ऑफ करके मैंने ये लाइनिंग वाला जो लेयर होती है वो ली और इसके सर्कल काटे, दो हाफ सर्कल एंड एक फुल सर्कल, और इस पर गोल्डन कलर करा और इस तरीके से इजीली मेरा एक decor diy कंप्लीट हो गया। सो फर्स्ट DIY के कंप्लीशन के बाद हम चलते हैं नेक्स्ट DIY की तरफ। इसके लिए मैंने icecream stick यूज़ की है, एक हेक्सागोनल बनाया और हेक्सागोनल के सेंटर में मैंने थ्री icecream stick से इस तरीके से पेस्ट किया कि मुझे अंदर इसमें दो रेक्टेंगल और एक स्क्वायर, तीन शेप मिल गए। अब जो स्क्वायर शेप था उसमें मैंने तीन icecream stick की स्टिक की और जो मेरा रेक्टेंगल शेप था इसमें मैंने दो icecream stick करी और इस तरीके से मेरा एक शेप इसमें रेडी हो गया icecream stick से। अब इसे जब मैं इसे पलट दूंगी तब मेरे को एक क्लीन लुक वाला पीस मिल जाएगा। इस तरीके के मैंने तीन पीस बनाए हैं और उन तीनों पीसेस पीसेस को एक साथ हॉट ग्लू गन से पेस्ट कर दिया। अब चाहें तो इसको Fevicol से भी पेस्ट कर सके कर सकते हैं क्योंकि icecream stick बहुत इजीली Fevicol से पेस्ट हो जाती है। इस पर ब्लैक कलर किया और इस तरीके से मेरा एक वॉल हैंगिंग बहुत इजीली रेडी हो गया। सो, अब चलते हैं थर्ड DIY की तरफ। इसके लिए मैंने यूज़ किया है ये cardboard का बॉक्स और एक प्लास्टिक की बोतल। सबसे पहले एक सर्कल कट कर लिया in the middle of box ताकि ये जो प्लास्टिक की बॉटल है ये इसमें अच्छे से फिट हो सके। एक्चुअली मैं इसे एक प्लांटर बनाना चाह रही हूँ और जो भी जॉइंट्स हैं उन्हें मास्किंग टेप की हेल्प से मैंने सिक्योर कर लिया।
cardboard की फर्स्ट लेयर हटा के जो सेकंड लेयर होती है उससे चारों तरफ पेस्ट किया, ब्लैक कलर किया और जो हमारी बॉटल थी उसके ऊपर गोल्डन कलर करके बहुत इजीली मेरा एक DIY रेडी हो जाएगा। अब इसको थोड़ा और नया लुक देने के लिए मैंने ये स्टिक्स यूज़ की है। ये स्टिक्स जो होती है टेन रुपीज़ में स्टेशनरी पे आसानी से मिल जाती है। अगर ना भी मिले तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। ये Fevicol की पेस्ट से मैंने बीच में ऐड कर दी और इस तरीके से मेरा प्लांटर रेडी हो गया। इस प्लांटर में मैंने वाटर के साथ में मनी प्लांट लगाई है। नाउ चलते हैं लास्ट DIY की तरफ। इसके लिए मैंने ये एक ओल्ड फ्रेम ली है और इसके लिए यूज़ किया है मैंने Foil paper. Foil paper को मैंने सबसे पहले हाफ मैश किया और हाफ प्लेन ही रखा, उसे मैश नहीं करा और मास्किंग टेप की हेल्प से मैंने एक साइड में गोल्डन कलर कर दिया। एक्चुअली ये पूरा DIY करते करते मुझे आइडिया आया कि मैं इसमें केवल हाफ ही पार्ट में मुझे Foil paper पेस्ट करना चाहिए था, इसलिए मैंने जो मेरे आधा जो Foil paper था उसे हटा दिया और सिंपली जो मेरे पास बोर्ड था उसी के ऊपर मैंने वाइट कलर किया। नाउ अब एक प्रिंट आउट लिया, उसे मिरर के नीचे रखा और ब्लैक Acrylic colour से वो डिज़ाइन पूरी ड्रॉ कर ली और इस तरीके से बहुत इजीली मेरा एक और DIY रेडी हो गया। होपफुली आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। And let me in comment box कि आपको कौन सा decor DIY ज़्यादा इजी लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।